स्वागत है, आप देख रहे हैं Kahani Kursi Ki. अब बात करते हैं जरा राजस्थान चुनाव की। पहले सबसे पहले आपको एक तस्वीर हम दिखा दें। राजस्थान विधानसभा चुनाव के लिए आज मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को अपना नॉमिनेशन फाइल करना था, वो पहुंच चुके हैं। सरदारपुरा सीट है जोधपुर की, वहीं से वो चुनाव लड़ते आ रहे हैं और वहीं वो आज पर्चा भरने के लिए पहुंचे हैं। अब यहां पर उनके साथ इस नॉमिनेशन के दौरान कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे जी को भी आना था, लेकिन आखिरी मोमेंट पर यह पता चला कि खड़गे साहब नहीं आ रहे हैं। अब पता ही बताया यह जा रहा है कि उनकी फ्लाइट लेट हो गई, इस वजह से वो नहीं पहुंच पाए नॉमिनेशन के इस कार्यक्रम में। लेकिन कुछ लोगों ने कहा कि भाई तो ये ये तो ऊपर नीचे किया जा सकता था कार्यक्रम, खड़गे साहब का इंतजार किया जा सकता था। बहरहाल अब नॉमिनेशन भर दिया गहलोत साहब ने, खड़गे साहब लौटेंगे, जब पहुंचेंगे वो जयपुर तो उनकी एक सभा होगी अलग से जोधपुर में, सॉरी, और फिर वहां पर दोनों नेता आपको एक साथ दिखाई देंगे। लेकिन ये तो बात हुई जोधपुर की, जहां पर नामांकन भरा अशोक गहलोत ने। इससे पहले जो दिल्ली में हुआ था वो खबर अब दोबारा सुर्खियों में आ गई है। आपको याद होगा बीच में खबर आई थी कि दिल्ली गए थे मीटिंग के लिए, चुनाव के किसमें किसको टिकट दिया जाए इसके लिए सेंट्रल इलेक्शन कमेटी की मीटिंग में अशोक गहलोत, और वहां पर अशोक गहलोत के जो कुछ खासम खास लोग थे, तीन लोगों का नाम देखिए उसमें खुल करके सामने आया था। एक शांति धारीवाल थे, एक महेश जोशी और एक धर्मेंद्र राठौड़। तीनों पावरफुल लोग हैं, अशोक गहलोत के करीबी लोग हैं। अब ये इनको टिकट दिलाना चाहते थे, लेकिन राहुल गांधी ने उस वक्त मीटिंग में यह बताया जाता है कि बिल्कुल खुलकर और जोरदार तरीके से इनका विरोध किया था कि नहीं ये तो भ्रष्ट आदमी है, इनको टिकट आप कैसे दे सकते हैं। कहानी यह भी आई थी कि अशोक गहलोत की आवाज भी ऊंची हो गई थी, राहुल गांधी ने भी पलटकर जोर से बोला, फिर सोनिया गांधी को बीच बचाव करना पड़ा था, मामला शांत कराना पड़ा था। तब तो कुछ बात नहीं आई। अब टिकट की लिस्ट आई है ताजा और कांग्रेस पार्टी की, और उसमें शांति धारीवाल को तो टिकट मिल गया, बाकी दोनों लोगों के टिकट कट गए, महेश जोशी और धर्मेंद्र राठौड़ के। अब कांग्रेस पार्टी के ही नेता हैं आचार्य प्रमोद कृष्णम, ये भी कुछ लोग कहते हैं कि वो sachin pilot के काफी करीबी हैं तो इसलिए वो पसंद नहीं करते शायद इतना अशोक गहलोत को। लेकिन बहरहाल उन्होंने सवाल पूछा है कि जिस व्यक्ति को वो शांति धारीवाल के लिए कह रहे हैं, राहुल गांधी ने ये कहा था कि ये तो महाभ्रष्ट व्यक्ति है, उसी को टिकट मिल गया। अब ये भ्रष्टाचार के प्रति कांग्रेस पार्टी की उदारता है या अशोक गहलोत का कोई जादू है जो उन्होंने चला दिया, ये पता करना चाहिए, ये पार्टी को बताना चाहिए। क्या कह रहा है आपको, आ, शांति धारीवाल को टिकट मिल गया?
नहीं देखिए, rajasthan जितना रोचक हुआ है उतना कोई और राज्य रोचक नहीं हुआ। rajasthan में चाहे भारतीय जनता पार्टी का हाईकमान हो, चाहे कांग्रेस का हाईकमान हो, जो राज्य के हाईकमान है उनके सामने थोड़ा सा मामला रोकना पड़ा है। जिसको कहते हैं ना, बड़ी रफ्तार में चले जा रहे थे, रौंदते चले जाएंगे बुलडोजर की तरह, अचानक रोक के थोड़ा सा बुलडोजर ने रास्ता बदल लिया। तो शांति धारीवाल भी ऐसी ही शख्सियत है जिनके सामने रास्ता बदलना पड़ा। और ये सच है कि जो मीटिंग से छन छन कर खबरें आई, और हम लोग को तो शायद नहीं, लेकिन जो कांग्रेस के बहुत नज़दीकी पत्रकार हैं वो तो लिखते रहे कि अब राहुल जी ने तय कर लिया है, एकदम कहा कि नहीं किसी कीमत पर भ्रष्टाचारियों को हम नहीं देंगे, सबसे ज्यादा भ्रष्टाचार का मसला उनके सामने है। यहां ashok gehlot की कुशलता पर सबसे ज्यादा बात करनी चाहिए। लगभग उन्होंने अपने सारे विश्वस्त लोगों को टिकट दिला लिया। इसका यह मतलब नहीं कि सबको दिला लिया, लेकिन इतना दिला लिया है कि अब sachin pilot को मुख्यमंत्री बनाने में आला कमान को पसीने छूट जाएंगे। और आप कह रहे हैं कि अभी कोई स्टेडियम में वो रैली साथ में करेंगे, लेकिन बताइए ना खड़गे जी क्या करें बेचारे, पिछली बार भी तो कुछ था ना, और ashok gehlot के लोगों ने जिस तरह का रुख अपनाया था, तो कहीं तो उनको भी तो अपनी इज्जत बचानी है, राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, तो वो भी तो एक मसला है ना। तो मुझे लगता है कि राजनीति में तो पैतरे चलते हैं, वो पैतरे चल रहे हैं।
नहीं, तब तो गहलोत तब तो गहलोत साहब ने बता दिया था मुख्यमंत्री होना क्या होता है, जब जयपुर में पार्टी के विधायक दल की बैठक में उनको आना था।
नहीं, अभी भी वो बता रहे हैं कि rajasthan का नेता तो मैं ही हूं, आप चाहे जो कर लीजिए। और पूरे टिकट बंटवारे में ये दिखा है साफ साफ, जो बहुत कोशिश थी वो कोशिश बहुत सफल नहीं हुई है, थोड़ा बहुत सफल हो गई, तो इतनी तो हो ही जाती। कई बार होता है ना कि आप बार्गेन करने में कई बार कहते हैं अच्छा ठीक है चलो ये वाला हिस्सा थोड़ा मजबूत दिख रहा है तो चलो थोड़े कमजोर को सेक्रीफाइस कर लेते हैं, त्याग कर लेते हैं, तो बस उतना ही हुआ है।
अच्छा ठीक है, rajasthan में Ashok Gehlot is the boss, अब ये क्लियर है टिकट बंटवारे से।
बिल्कुल साफ है। देखिए क्या है कि अगर कांग्रेस को rajasthan में एक चुनाव सही में लड़ना है तो वो ashok gehlot को इग्नोर नहीं कर सकते, ये तो बिल्कुल साफ है। चाहे sachin pilot जो है, हो सकता है आला कमान ये चाहती हो कि एक यंग, कंपैरेटिवली यंग व्यक्ति को जो है वो कमान दी जानी चाहिए, लेकिन ashok gehlot को इग्नोर करके कांग्रेस जो है बीजेपी का मुकाबला rajasthan में बिल्कुल नहीं कर पाएगी। और वो भी तब जब ऐसा लगता है और ऐसा दिखाई देता है कि बीजेपी जो है उसको rajasthan में एडवांटेज मिल रहा है। तो ऐसे में कांग्रेस कोई भी ऐसा कदम मुझे नहीं लगता उठाएगी जिसके कारण उनके सारे समीकरण जो हैं बिगड़े।
ये शांति धारीवाल मामला, लेकिन वाला मामला इतना क्यों उछल गया था, इतना क्यों गर्म हो गया था, ये बताते हैं सोनिया गांधी को बीच बचाव करना पड़ा।
देखिए, ये बात तो साफ है कि शांति धारीवाल ने जो आला कमान है उसकी अवहेलना की थी, उसके लिए कुछ शब्द बोले थे जिसके कारण आला कमान को ये लगता था कि एक रिबेलियन की तरह वो सामने आए थे और वो जो है ashok gehlot जो है उनको आला कमान कह रहे थे। तो अगर ये सारी बातें हुई थी तो आला कमान, ये साफ है कि जो कांग्रेस आला कमान है वो खुश तो नहीं होगा इस सारी बातों से। और ऐसा भी नहीं है कि कांग्रेस आला कमान भविष्य में इस मामले को जो है, इस मुद्दे को जो है यहीं पे ख़त्म कर देगा। लेकिन इस वक्त जो ज़रूरत है वो है rajasthan में चुनाव जीतने की, और ऐसे में जो है वो कहीं भी मुझे नहीं लगता गहलोत और शांति धारीवाल लगता होगा आला कमान को और ashok gehlot को भी कि शांति धारीवाल अपनी सीट निकाल सकते हैं, इसलिए भी ये फैसला किया गया।
जी समीर जी।
देखिए, पूरी घटना पच्चीस सितंबर को हुई थी जब आला कमान के खिलाफ शांति धारीवाल और महेश जोशी ने बगावत विधायकों के साथ की थी। उस समय शांति धारीवाल से बाद में पूछा गया था कि आपने ashok gehlot के लिए कांग्रेस के हाईकमान से पंगा ले लिया है, तो शांतिलाल धारीवाल ने यह कहा था कि मेरी उम्र अस्सी साल हो गई है, अब मुझे चुनाव नहीं लड़ना है, अगली बार मेरा बेटा कोटा उत्तर से चुनाव लड़ेगा, मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा। और शांति धारीवाल चुनाव लड़ने में बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं थे। उन्होंने अपने बेटे का नाम आगे बढ़ाया था। उन्होंने कहा था मेरी उम्र हो चुकी है, अब मैं विधायक नहीं बनना चाहता हूं, मेरे बेटे को विधायक बनाया जाए और उसके बाद सरकार आने पर उसे मंत्री बनाया जाए।
ठीक है,
मुझे यह लग रहा है कि शांति धारीवाल का टिकट काटने के बाद जब इनके भी आपस में खिंचतान हुई होगी तो समझौते के तहत शांति धारीवाल को टिकट दिया गया है। ashok gehlot ने शांति धारीवाल को बता दिया कि आपके बेटे को पार्टी टिकट देगी नहीं, आपको टिकट चाहे तो मिल सकता है किसी स्थिति में, बेटे को टिकट पार्टी देने के लिए तैयार नहीं है। और मुझे लग रहा है समझौते के तहत शांति धारीवाल को मजबूरी में लड़ना पड़ रहा है, जिन्होंने पूरी तरीके से कोटा उत्तर से न लड़ने का मन बना,
आप मजबूरी बता रहे हैं और यहां राहुल गांधी के सामने बहस कर रहे हैं, इनके लिए ashok gehlot।
इसलिए क्योंकि शांति धारीवाल चाहते नहीं थे लड़ना। शांति धारीवाल ने कह दिया था मेरे बेटे को टिकट दो, ashok gehlot ने उनके बेटे के लिए पैरवी की, पार्टी ने मना कर दिया था ना बेटे को टिकट मिलेगा ना शांति धारीवाल को।
अच्छा,
आखिरी में जाकर शांति धारीवाल के नाम पे सहमति बनी है, क्योंकि वहां पर धारीवाल परिवार के अलावा या तो शांति धारीवाल जीत जाते या उनका बेटा जीत जाता। सीट को बचाने के लिए आखिरी में आखिरकार शांति धारीवाल को टिकट दिया गया है।
चलिए खैर, ये राउंड तो ashok gehlot जीत गए दिल्ली आला कमान के सामने। अब मैं आपको एक और एक और इंटरेस्टिंग बात बताता हूं। अभिषेक मनु सिंघवी कांग्रेस पार्टी के नेता हैं और उन्होंने एक एक्स पर एक पोस्ट किया और उसमें वो सूची क्या बता रहे होंगे, सट्टे बाजार का भाव बता रहे हैं। ये सट्टे बाजार के मुताबिक कौन से राज्य के चुनाव में कौन सी पार्टी कितनी सीटें पा रही है, तो ये उन्होंने किया है, ट्वीट किया है अभिषेक मनु सिंघवी ने। वो बता रहे हैं मध्य प्रदेश में कांग्रेस पार्टी एक सौ चालीस से एक सौ पचास, भाजपा साठ से सत्तर। rajasthan में कांग्रेस पार्टी एक सौ बीस से एक सौ तीस और चालीस से पचास भाजपा। छत्तीसगढ़ में और आगे पहुंच गए वो, पिछहत्तर से अस्सी, कुल नब्बे की विधानसभा है, पिछहत्तर से अस्सी कांग्रेस पार्टी, पांच से सात भाजपा। तेलंगाना में जहां एक सौ उन्नीस की विधानसभा है, पैंसठ से बहत्तर कांग्रेस पार्टी और बी आर एस और बीजेपी दोनों मिलाकर के पैंतीस से चालीस। और उसके नीचे एक लाइन और लिखी हुई है कि फलौदी का सट्टा बाजार कभी गलत नहीं हुआ है। ये, ये कांग्रेस पार्टी इसका प्रचार कर रही है।
देखिए, एक तो ये कि आज फलौदी सट्टा बाजार वाले भी सोच रहे होंगे कि हमने तो ये लिखा नहीं था, लेकिन अगर इतना विद्वान नेता, इतना विद्वान अधिवक्ता वो हमारी इस तरह से बात कर रहा है तो आज वो जारी कर देंगे इसको कि भाई यही सही है। लेकिन चूंकि मैं आज ही सुबह अभी जयपुर से आ रहा हूं, राज्य सरकार के कुछ कर्मचारी आए थे मिलने के लिए और उन्होंने कहा कि सब बहुत बढ़िया था, और लेकिन जो गहलोत सरकार है, एक जो परसेप्शन है कि राज्य सरकार के कर्मचारियों के लिए बहुत अच्छा किया है, तो अच्छा नहीं किया है। और कमाल की बात यह है, मुझे थोड़ा विचित्र भी लगा क्योंकि ओ पी एस की बात, दूसरी सारी चीजें, तो मुझे तो लगा कि कम से कम ये गवर्नमेंट एम्प्लॉय तो खुश होंगे।
खुश होना चाहिए।
वो कह रहे हैं कि बिल्कुल खुश नहीं है। और वो जो आंकड़ा दे रहे थे मैं खुद उससे सहमत नहीं हो पा रहा था। वो कह रहे हैं कि कांग्रेस पार्टी चालीस से पचास सीटों पर निपटने वाली है। वहां की हवा में एक बहुत जबरदस्त एक बदलाव ये देखने को मिला कि जो वसुंधरा राजे हैं उन्होंने भी आखिरी राउंड में अपने आला कमान पे बढ़त ली है। और लेकिन कमाल की बात यह कि उसका लाभ भारतीय जनता पार्टी को मिल रहा है। और वहां लोग ये कह रहे हैं कि देखिए बदलाव तो होना तय था, अब कितना ज्यादा नुकसान कांग्रेस का होगा। और सबका ये कहना है कि जो कभी नहीं हुआ, जैसे उदाहरण के लिए एक लाइन जो बोली उसने, मैं उसको दोहरा दे रहा हूं कि यू पी और हरियाणा में जो सुनते थे हम, वो गुंडे आके हमारे यहां बैठे हैं और संरक्षण पा रहे हैं सत्ता का, पुलिस वाले उन्हें बचाते हैं, राह चलते लोग गोली मार देते हैं। अब ये राजस्थान में कभी सुनने को नहीं मिला था। ये मेरे लिए भी आश्चर्यजनक है क्योंकि इतने सालों से जब से राजस्थान को हम लोग जान रहे हैं, एक तो शांतिप्रिय प्रदेश, वहां के लोग बहुत ज्यादा ऐसा कुछ होता नहीं, वहां दूसरे तरह की प्रतिष्ठा है, वहां दूसरे तरह का आत्मसम्मान है। और एक चीज जो जिसको हम एक कहते हैं ना कि जो यूनुस खान का टिकट कटा है, हालांकि वो चुनाव लड़ेंगे, यूनुस खान का टिकट काटने के पीछे भारतीय जनता पार्टी की सोची समझी रणनीति है।
हम्म
कतई, करौली, जोधपुर, जयपुर, इनके बाद किसी भी स्थिति में वो जो कहते हैं ना कि एक जो एक्स फैक्टर है वो ये बन सकता है। जो नौ प्रतिशत मुस्लिम पॉपुलेशन है, जो जयपुर, सवाई माधोपुर, टोंक, अलवर, ये सारा इलाका जो है जहां पे इनका एक कंसंट्रेशन है, तो भाजपा को लगता है कि यहां पर वो बढ़त बना लेंगे और वो बढ़त अगर मिल गई तो भारतीय जनता पार्टी की अच्छी बढ़त बनती हुई दिख रही है, जिसको हम कह रहे हैं कि भले वो पहले जैसी ना हो जो पहले चुनाव जीते हैं, लेकिन लगभग उसी के आसपास पहुंच जाए।
अच्छा देखिए, फिर भी लेकिन जो ये बातें कही जा रही हैं, राहुल गांधी तो पहले कह चुके हैं फाइव जीरो, और वो तो कहते हैं लिख के रख लो, mark my words, five zero Congress party के पक्ष में होने जा रहा है। अब कांग्रेस का भी सट्टा बाजार भी वही बात कर रहा है जो राहुल गांधी कह रहे हैं,
देखिए, इस वक्त तो वैसे ही कांग्रेस को सट्टा बाजार के बारे में बात नहीं करनी चाहिए। छत्तीसगढ़ में सट्टे के ऊपर ही उनके मुख्यमंत्री।
नहीं, लेकिन हो सकता है कि इसी वक्त उनका अभ्यास अच्छा हुआ हो।
दूसरा, जहां तक इसको मैं थोड़ा सा और आपको बताऊंगा, ये ऐसा नहीं है, जो लोग जानते हैं वो जानते हैं कि ये कोई फलौदी सट्टा जो आप बात कर रहे हैं, ऐसे छः सात सट्टे जो हैं चलते हैं।
चलते
और दूसरा, ऐसा भी नहीं है कि ये जो बात की जा रही है कि फलौदी सट्टा जो है कभी गलत नहीं।
कभी गलत नहीं हुआ।
देखिए, पिछले बार का ही अगर दो हज़ार अठारह का चुनाव ले लें तो बीस सीटें जो इन्होंने, राजस्थान की बात करें तो बीस सीटें कम दिखाई थी कांग्रेस की, ठीक है। उसी तरह से, सॉरी, ज़्यादा दिखाई थी कांग्रेस की, उसी तरह से बीजेपी की बीस सीटें कम दिखाई थी। छत्तीसगढ़ में पूरी तरह से गलत थे, उसमें कहा था कि इकतालीस और बयालीस ऐसे कुछ आंकड़े रहेंगे दोनों के, उसमें कांग्रेस बिल्कुल स्वीप करके गई।
तो ऐसा नहीं है कि सट्टा बाजार बिल्कुल सही होता है और ये एक है। दूसरी बात ये है कि हाँ, इस तरह की चीज़ें होती हैं और ये कोई इन्हीं चुनावों का नहीं है। मैंने बहुत सारे चुनाव देखे हैं, जैसे हरियाणा के एक चुनाव में मैं सट्टा बाजार को देख रहा था, वहाँ पहुँचे थे तो वहाँ पे पूरा बाजार लगा हुआ था, बहुत साल पहले की बात है, तो उसमें सट्टा ही चल रहा था। तो खैर ये अलग बातें हैं।
ये थोड़ा
बहुत से लोग लेकिन ये मानते हैं कि भाई जहां सट्टे की बात आती है, जहां पैसा इन्वॉल्व होता है लोगों का, तो वहां वो जो बात बताते हैं बड़ी पते की बात होती है, बड़ी सटीक बात बताते हैं।
मैंने अभी आपको बताया कि छत्तीसगढ़ में जो है पिछली बार फलौदी सट्टा गड़बड़ा गया।
कितने बार गलत हुए हैं।
तो ऐसा नहीं है कि सट्टा बाजार जो है जुआ है, लोग जुआ खेलते हैं।
नहीं, मुझे तो याद है उन्नीस उन्नीस के चुनाव में फलौदी सट्टा बाजार गलत हुआ था, वो त्रिशंकु की बात करने लगा था।
हाँ, तो शंकु की बात कर रहे हैं।
नहीं, लेकिन जो आंकड़े डाले हैं खैर अभिषेक अभिषेक मनु सिंघवी ने, वो बड़े दिलचस्प हैं। एम पी एक सौ चालीस से एक सौ पचास, rajasthan एक सौ बीस से तीस, छत्तीसगढ़ पिछहत्तर से अस्सी।
मैं कह रहा हूँ अभिषेक मनु संघवी के ट्वीट देखकर अगर कोई सट्टा बाजार में पैसा लगाएगा तो उसका पैसा डूबना तय है, क्योंकि उन्होंने जिस हिसाब से दिया है कि rajasthan को लेके, तेलंगाना को लेके, मध्य प्रदेश को लेके कि बिल्कुल दो तिहाई बहुमत से ज़्यादा भारतीय जनता पार्टी हार रही, कांग्रेस सरकार बनाने जा रही है, मुझे लग रहा है ये बहुत गलत उनका परसेप्शन रहा है। देखिए rajasthan के अंदर तो मैं ये बात मान के चल रहा हूँ कि भारतीय जनता पार्टी बहुत ज़्यादा बढ़त पे, और कांग्रेस की स्थिति तो दो हज़ार तेरह के परिणामों की स्थिति भी थी, जब तेईस तेईस सीटें आई थी कांग्रेस को, तो दो बाद में थे, तेईस सीटें कांग्रेस की, दो निर्दलीय उनके भी जीते थे, तेईस सीटें कांग्रेस को मिली थी।
इक्कीस आई थी तब, इक्कीस,
मुझे लग रहा है कि ashok gehlot ने जो जिले बना दिए, उन्नीस नए जिले बनाए, इतनी स्कीमें लागू की, इतनी योजनाएं लागू की, उसके बाद कांग्रेस स्थिति में आई है कि पचास से साठ सत्तर सीटों तक पहुंच जाए।
और एम पी में
एम पी में तो भारतीय जनता पार्टी सरकार बना रही है आज की तारीख में।
अच्छा, आप भी पचास पे आ गए, चालीस पचास हमें वो कह रहे तो हम मान नहीं रहे थे, आप भी
हाँ नहीं,
नहीं नहीं एम पी में सरकार बना
पचास।
पचास मध्य rajasthan में कांग्रेस, आज मैं आपको बताऊं, rajasthan में किसी भी स्थिति में कांग्रेस पिछहत्तर के ऊपर नहीं जा रही है।
रही है, ये तो बड़ा स्टेटमेंट है आपका। नहीं नहीं, मुझे एम पी में ज्यादा दिलचस्पी है आपकी बात की। आप आप बड़े कॉन्फिडेंट दिख रहे हैं।
एम पी में भारतीय जनता पार्टी सरकार बना रही है, एम पी में भारतीय जनता पार्टी सरकार बना रही है आज की तारीख में, क्योंकि जिस हिसाब से कांग्रेस का टिकट डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है और जिस हिसाब से कांग्रेस के अंदर ज्यादा मध्य प्रदेश में बगावत हुई है, हालांकि नौ तारीख को नॉमिनेशन rajasthan में तो नौ तारीख को मध्य प्रदेश का नॉमिनेशन खत्म हो चुका है, आज की तारीख में चौबीस ऐसे उम्मीदवार है जो सीधे सीधे कांग्रेस को मध्य प्रदेश हरा रहे आज की तारीख में। और उसके बाद समाजवादी पार्टी ने जिस हिसाब से उम्मीदवार खड़ा कर दिए, गोंडवाना गणतंत्र पार्टी ने जिस हिसाब से उम्मीदवार खड़े कर दिए, ओवैसी ने चार उम्मीदवार खड़े कर दिए और समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार देखे, तो मुझे लग रहा है कि कांग्रेस को सबसे ज्यादा नुकसान उनके सहयोगी दल और उसके अलावा उनके बागी करने जा रहे हैं।
अब आप मिलान कर लीजिएगा तीन तारीख को, ये फलौदी सट्टा बाजार जो अभिषेक मनु सिंघवी कह रहे हैं और Kahani Kursi Ki रिपोर्ट का, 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 का की जो रिपोर्ट है जो जारी कर रहे हैं
तो मध्य प्रदेश में तो भारतीय जनता पार्टी
नहीं नहीं, लेकिन आप चाहे जो करिएगा, हम लोगों की बात सुनिए, लेकिन सट्टा मत खेलिएगा, वरना पुलिस
संदीप जी। हाँ वो बात वो
बिल्कुल।
पकड़ेगी तो अंदर हो जाइएगा।
बिल्कुल मत कीजिएगा।
ये सिंघवी जी के चक्कर मत पड़िए।